आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में alpha हमें ये इंटीग्रल गिवन है और वैल्यू हमें फाइंड करने को बोली है ई पावर alpha की, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे देखूँ y comma x square plus one, ये जो डिनोमिनेटर में है, चेक करता हूँ कि अगर इसका डेरिवेटिव मेरे पास अवेलेबल हो न्यूमरेटर में, तो मैं x स्क्वायर प्लस वन को y डाल देता हूँ, तो ये क्या हो जाएगा, dy डिफरेंशिएट करेंगे that will be two x d x, ठीक है, जो कि एग्जैक्टली हमारा न्यूमरेटर में अवेलेबल है। देयरफॉर हमारा alpha क्या लिख सकते हैं हम, alpha is equal to integral x square plus one को डाला y, two x d x को क्या डाल सकता हूँ, डी वाई, और क्योंकि y मैंने पुट किया तो x square plus one, x को मैं डालूंगा two, that will be two square plus one which is four plus one that is five, and x को डाला three that is three square plus one, वो क्या हो गया टेन, ठीक है। तो यहाँ से मुझे इसका इंटीग्रल फाइंड आउट करना है, यहाँ से मुझे alpha की वैल्यू मिल जाएगी। अब integral d y by y ये किसके इक्वल होता है, लॉग ऑफ वाई, तो log of y ten five ये हो जाएगा हमारी रिक्वायर्ड वैल्यू ऑफ alpha. तो ये क्या है, log ten minus log five is nothing but alpha. तो ये आ गई हमारी alpha की रिक्वायर्ड वैल्यू। अब आगे प्रोसीड करने के लिए मैं लॉग की एक प्रॉपर्टी यूज कर सकता हूँ, log a minus log b किसके इक्वल होता है, log of a by b। तो यहाँ से मेरे पास क्या लिख सकता हूँ, log of ten minus log of five is equal to log of ten by five, that is nothing but log two, that is alpha. तो alpha की वैल्यू आ गई log टू। अब वैल्यू हमें किसकी निकालनी थी, e power alpha, therefore e power alpha क्या होगा, e power log of two. और इस प्रॉपर्टी के साथ साथ एक और प्रॉपर्टी होती है a log b to the base a, ये किसके इक्वल होता है, b, मतलब कि ये एंड ये वजह लॉग का बेस है, वो दोनों अगर इक्वल हो तो हमारी लॉग की वैल्यू क्या आती है, ये नंबर। तो यहाँ पे ये क्या होता है, लॉग बेस ई, तो ई एंड ई बराबर है, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, नथिंग बट टू। तो ये आ जाएगा हमारा रिक्वायर्ड आंसर।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।